नमस्कार सवाल इंडिया में आपका बहुत बहुत स्वागा थे मेरा नाम हैं कित्यागी इस वक्त आप अंडी टीवी इंडिया के साथ है शुरुबात करते हैं संसद में सफेद बनाम श्वेट बनाम काला जो वाइट पेपर वर्सिस ब्लाक पेपर की जो पॉलिटिक्स है इ एक दूसरे की दस साल पे कटाक्ष करते हुए सरकार और विपक्ष नजर आ रहे हैं के इन सरकार ने कॉंग्रेस के दस सालों की वित्या जो उनके हिसाब से बद इंतिजामी थी उस पर श्वेट पत्र एक ला रही है उसके कुछ एहम बिंदू विश्वस्तिय सूत्रों के ह हमारे सामने जो आए हैं जो हमें खबर मिली है उसके मताबिक 2014 से पहले भारत उन देशों में था जहां खुद्रा महंगाई पर सबसे ज़्यादा थी 2014 के बाद UNDP ने माना की गरीबों पर खुद्रा भेंगाई दर का असर नहीं के बराबर रहा है 2013 में कारों की बिक्री एक दशक में पहली बार नकरात्मक हुई नौक्रिया जाने का खत्रा बना 2023 में 4 लाख से ज्यादा निजी गाडियों के रिकॉर्ड बिक्री हुई 2014 से पहले भारत बैंकिंग सेक्टर पर सवाल उट रहे थे लेकिन अब भारतिय बैंकिंग अर्थ्यवस्ता मरजबूत हुई है 2013 माई में विशेत्र में आउटपुट 50 महीने में सबसे जादा सबसे कम था जबकि माई 2023 में आउटपुट 31 महीने में सबसे उपर रहा ऐसे और भी कई बिंदू हैं जिस पे सरकार जो विपक्ष है और साथ खास तोर से जो उपर हमला अपना करना चाहती है वहीं केन सरकार के श्वेत पत्र से पहले कॉंग्रेस ने अपना एक ब्लैक पेपर जारी किया उसमें 57 पन्नों वाले इस ब्लैक पेपर में कॉंग्रेस ने मोधी सरकार को कई मुद्धों पर जम कर घेरा कॉंग्रेस के राश्ट्री अध्यक्ष मलेकार जुन खडगे ने पत्र जारी करते हुए कहा कि 10 साल में मोधी सरकार के जो काम है उस पर सबाल उठाए उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने कैसे केन सरकार को घेरने की कोशिश की यह चरह आपको तरह बताते हैं कि इसमें क्या-क्या बड़ी इन्होंने बाते रखी हैं युवाओ में बढ़ती बेरोजगारी, 45 साल में सबसे ज्यादा बेरोजगारी, करीब 33 प्रतिशत ग्राजवेट और पोस्ट ग्राजवेट बेरोजगार हैं कॉंग्रेस ने अपने ब्लाक पेपर में ये बात कही है बढ़ती महंगाई, 2014 में LPG सिलेंडर 410 रुपे प्रती सिलेंडर था, 2024 में LPG सिलेंडर की कीमते बढ़कर 903 रुपे हो गई हैं दुंगने से भी ज्यादा 2014 में पेटरोल 71 रुपे प्रती लीटर था, 2024 में ये 97 रुपे प्रती लीटर मिल रहा है यानि कि जो विद्धी हुई है वो 37 प्रतिशत की विद्धी हुई है किसानों को इसमें संकर्ट बताया गया है तीन कृषी कानूनों का जिक्र करते हुए जो वादे पूरे सरकार में कहे थे कि MSP का लागू करेंगे अभी तक वो वादे पूरे नहीं हुए हैं इसका आरोप लगाया गया है वो हमेशा अपनी बात को पार्लमेंट में जब रखते हैं तो बार बार अपनी कामियाबों को सुनाते हैं और उनके फेलिवर्स को छुपाते हैं और जो हम उनके फेलिवर्स के बारे में भी जब कहते हैं तब भी हमको उतना उसको महत नहीं दिया जाता है तो इसलिए हमने सोचा कि एक ब्लैक पेपर उस इस सरकार के खिलाफ निकालना और लोकों को बताना आज देश पिसले दस साल में सम्रुद्धी के नएने शिखर सर कर रहा है एक भव्य दिव्य वाताबन बना है उसको नजर नग जाए इसलिए काला टिका करने का प्रयास हुआ है मैं उसके लिए भी खरगेजी का बहुत धन्यवाद करता हूँ ताकि इस हमारी प्रगति की आत्रा को को नजर न लग जाए ये नजर न लग जाए इसलिए आपने आज जो काला टिका किया है मैं तो सोत रहा था सब काले कपरों में आएंगे लेकिन चाहिए काला जोदू खिसते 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 ब्लेक पेपर थक चला गया है लेकिन फिर में मैं उसका भी स्वागत करता हूँ क्योंकि जब भी अच्छी बात होती है काला कि का नजर न लग जाए इसलिए बहुत जरीरी होता है और उस पवित्र काम कर आज जिस उमर के है उस व्यक्तिक जब ये काम करता है तो जड़ा अच्छा रहता है तो मैं इसके लिए भी आपहार व्यक्त करता हूँ हैं आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत शुक्रिया संजा जी एक बात तो लेकिन चलिए बढ़िया है काले सफेद के बीच में कम से कम मुद्दों पर बात हो रही है और आकडों के साथ बात हो रही है मतलब हवा हवाई बाते करने का शायद टाइम जो है अब चुनाफ से पहले चला गया है यह इंट्वेस्टिंग है और उसके साथ जो राज्य सभा मैं तुदा मंत्री मोदी ने काला टीका वाली बात कहीं कुछ चीज़े ऐसी होती है कि आप उसका प्रस्तुति करन कैसे करते हैं और उसकी लार्जर मेसेजिंग कैसे होती है और जब यह वाई प दोजार चौबिस आते आते हैं उसमें काफी सारा बंदाव है अब इसके आने का यह दूसरा पहलू यह है तो उसके निर्मला सीता रामन उसके बता चुकी है आपके ही एंडी टीवी के कारेक्रम में वो बता चुकी कि क्यूं उसके अब तक रोक करके रखा गया था और कब क्यों अब जारी किया जा रहा हूं उसके लिए उन्होंने कारण बताया थे पुदार मंत्री मोदी भी उस बारे में पहले कह चुके हैं लेकिन उसका इंप्रेस्टिंग पहलू यह होगा कि जब आकरे सामने आएंगे तब असरम में पता चले गया कि हां इस्थिती सही में क कहा खराती है और आजगा कि वो देखना होगा कि वो आने के बाद किस तरह से रिस्पॉंड करती है एक और भी चीज़ होगी कि लार्जर मेसेजर लग चुनाओं के ठीक है यह संसत का आखरी से तरह है इसके बाद जो वो हम चुनाओं में जाएंगे अपिन नया संसत और ल में तो अगर अगर कहें वाक बटता में मूदी जी शायद देश में सबसे अगर्णी है तो उन्होंने ब्लैक पेपर को भी इस्तमाल करके उसे काला ठीका बता दिया लेकिन मोटी मोटी बात यह है कि बड़े दिनों से यह बादचीच चल रही थी और मलिक अरजुन खड़ देखे एक चीज़ जो ब्लैक पेपर की इन्होंने आज जो पेश किया और जो बाते कर रहे हैं ब्लैक पेपर की अगर देखिए तो यह ब्लैक पेपर को अनौर्गनाइज बे में राहुल गांदी जी पिछले कई सालों से लगातार वो अपने हर प्लैटफॉर्म पे हर इसके बाद भी उनकी बातें जनता तक नहीं पहुंच रही हैं तो उनको शायद अपने कहने के तरीके तो सोचने की जरूरत है और शायद अपने मुद्दे पे भी सोचने की जरूरत है कि क्या वो मुद्दे इतने बड़े हैं और धरातल पे हैं सच्चाई की धरातल पे है यो वो लोगों तक नहीं पहुँचा पा रहे हैं। आजाद हुआ है उसके बाद से आज तक हर चुनाओं में ये मुद्दा रहा है ऐसा कोई चुनाओं नहीं किया है आप आज से पचास साल पुराने भाष्णा देख लिए चालिस साल पुराने भाष्णा देख लिए ये सभी मेताओं के सामने सबसे बड़ा मुद्ध यही रहा है, गरीबी, बेरोजगारी, ब्रष्टाचार यही तीन चार मुद्धों के चुना होते हैं, तो अगर आप आज भी वही कहते चले आ रहे हैं, तो उसमें आप नया क्या कहरे हैं, किया उसको किसी नदारद है अगर महंगाई है तो है 2014 की बनाम 2024 में पेट्रल कीमते बड़ी है तो बड़ी है ये कुछ सचाईया है इस बात की खामी ज़रूर हो सकती है कि विपक्ष इस बात को जनता ताक एक चुनावी मुद्दे के तौर पर पहुँचा नहीं पा रहा है देखे इसमें अगर अब एक चीज कॉंग्रेस पार्टी के साथ एक बहुत बड़ी समस्या है कि राहूल गांधी जी जो कर रहे हैं और जिस तरह से कर रहे हैं पिछले 10 सालों से आज कॉंग्रेस कभी उस पे और राहूल जी खुद उस पे आत्मेचिंतन नहीं करते कि जो वो नहीं नहीं कुछ परिवर्तन की जरुरत है आत्मेचिंतन की जरुरत है जी बहुत आप जनता तक क्यों नहीं पहुंचा पार है और यही बात जी जी क्या यह जो पूरी economy कहा जाता है कि कभी भी देश के अंदर economy, बेरोजगारी, महंगाई एक ऐसा बड़ा मुद्दा होता है जो सरकारों को कोई भी सरकार हो उसको सबसे अचिंतित रखता ही है क्या यह मानके चला जाए यह जो white paper बना black paper वाली बात हो रही है इस वक् system of information है, communication है जिस तरीके से वो बात कर रहे हैं और विपक्ष जिस तरीके से बात नहीं कर पा रहा है यह पूरा एक optics और communications की लड़ाई बन के रहा गया है पंकित उससे कहीं ज्यादा है क्योंकि क्या होता है कि लोग अपने आप के हिसाब से बहुत सारी चीज़ परसीब करता है तो बहुत सारे ऐसे जो चुनाव जीत करके आते हों लोंका optics यह communication आपको उतना स्ट्रॉंग मालूम नहीं परता है कम से कम यहां सब्सक्राइब करता है लोग अपने इसाब से पहले चीज़ देखते हैं और आपने कर दिया कि घर सब और पर नहीं है तो लोग उस चीज़ को सब्सक्राइब करते हैं तो communication जो है डिलिवरी के साथ अगर आता है अगर आप डिवलप्मेंट के प्लाइंग पर उस पर और ऑल्टरनेट विजन कोई ना दे पाने में विबख्ष के लिए बहुत ज़रूरी है किसी विबख्ष की पार्टी को कि अब भारत की राजनिती से अगर आप कोई अल्टरनेट अपना दे पाते हैं तो अभी की पॉलिटिक्स में कोई भी विबख्ष की पार्टी है तो मोदी का विजन है उसका अल्टरनेट कोई विजन लेकर के नहीं अब क्यों करें उसको हटा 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 यह मैंगाई बढ़ गई हमारा क्या प्लान के चुनाव से पहले जी मोटी बात 2024 के चुनाव से पहले यही है कि सिर्फ मोदी हटाओ से काम नहीं चलेगा मोदी हटा कर आप करेंगे क्या जनता को कम से कम उसका भी विश्वास दिलाना पड़ेगा और अगर जमीन पर बेरोजगारी और इतने बड़े-बड़े आप आप आरा है तो कहीं न कहीं ये विपक्षे एक लिए क्रैसिस के तौर भी सामने नजर आएगा संजय जी बहुत बहुत शुक्री हमारे साथ जुनने के लिए अनुराग जी आपका भी शुक्री धन्यवाद हमारे साथ जुनने के लिए थोड़ दे पारल्मेंट चलेंगे जब ये पूरा शुवित पत्र जो है सरकार की तरफ से लाया जाएगा तब उससे पहले एक सूत्रो के हवाले से बड़ी खबर जो आ रही है उसके बारे में ज़रा आपको बता दें कॉंग्रेस ने समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अकिलेश आदव को चिठ्थी लिखकर उत्तर प्रदेश में 20 लोकसभा सीटे मांगी है सूत्रो का कहना है कि कल ये चिठ्थी कॉंग्रेस की तरफ से भीजी गई है इस चिठ्थी में उम्मीदवारों के नाम नहीं है सीटो के नाम दिये गए हैं वही जनवरी में अकिलेश आदव 11 सीट ट्वीट करके अपमी तरफ से कॉंग्रेस को दे चुके हैं वहीं समाजवादी पार्टी 18 सीटों पर उम्मीदवारों की घोशना भी कर चुकी है तो ऐसे में एक तरफ पूरी ये चल रही है तो सबसे पहले ज़रा अखिलेश यादव को सुन लेते हैं और उसके बाद फिर इस पूरी चर्चा और करेंगे कॉमरेव की और राहूर्ट जानी ने कहा है एक ये जीती ही देखिये बीस पच्चlar 30 कोई सीमा नहीं है सवाल यह कि जीत का ये गडवंदन है अगर मेरा कोई साथी जीत रहा है तो उस उसको मौका में ले अगर आपका कोई साथी समीकंड किसाब से जीत रहा है तो आपको मौका मिले इसमें कहीं कोई दुबिदा नहीं है जीती गढ़वन्दन है और उत्तप्रदेश नहीं देश की जनता भी यह चाहती है कि वही चुनाओ मैदान में आए जनता के बीज में जो जीत सके जब बीजेबी समीकंड बना रही है की जगा सिकुर्टा नजर आ रहा है बात हो रही है कि RLD भी पूरा छोड़के जाने की तैयारी में बैठी हुई है बीजेबी की तरफ तो ऐसे में अखिलेश यादव ने कहा तो जीत का सिलसिला लेकिन कॉंग्रेस क्या ट्रैक्ट रिकॉर्ड लेके जाएगी बीस दिखान करने के लिए अखिलेश यादव के पुराने सहयोगी है दोहजार बाइस में भी विदानसवा चुनाव मिलकर लड़े थे जैन चोधरी उनकी RLD भारती अंता पार्टी के संपर्क में है सीटों को लेके बाचित चल रही है और जब ये खबरे बाहर आई तो कॉंग्रेस ने मौका देखा कि अब अखिलेश यादव पर दबाव है और इसलिए कॉंग्रेस ने चिट्थी लिखी अखिलेश यादव के मैं दफ्तर पे ही खड़ा हूँ तो यहां इस दफ्तर पे चिट्थी पोहच चुकी है कल शाम को अखिलेश यादव चुकी आज बनारस में है और बनारस में होन कि अगर आपको जादा सीटे चाहिए तो आपको प्रत्याशियों के नाम बताने होंगे और बताना होगा कि क्या समीकरण होंगे कि कॉंग्रेस का प्रत्याशियों जीश सकता है। फिर सुल्टानपूर से मेंका गान्दी है वहां भी कॉंग्रेस दावा कर रही है इसके अलावा जासी है सहरनपूर है फिर देवरिया है जहां सह Espraya श्रीनेट है टो ऐसे तमाम जो क्योंग्रेस के नहिता है उनका पर भी एक दबाव होगा और उससे दबाव का फाइदा लेने के लिए कॉंग्लिस ने चिप्ति लिखिया जी इस बीच बाते हो रही है कि अगर आरेली जाती है तो बीस पी को साथ लाया जाए बहन जी पहली कह चुकी है हम अकेले चुनाव लगे तो उत्तर प्रदेश की 80 सीटों के लिए जबरदस्त इस वक्त समीकरण बनते बिगडते नजर आ रहे हैं रनवीर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुनने के लिए एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं जाने से पहले आपको बता दें के चुनाव आने वाले हैं और इस बार देश का भविष्य चुनने में बड़ी संख्या में 18 साल और उससे उपर के नौजवान पहली बार अपना वोट डालेंगे आप लोग क्या सोचते हैं क्या हैं आपके मुद्डे और कौन सी बातों पर आपके लिए सबसे एहम हैं हम जानना चाहते हैं देश जानना चाहता है आपका वोट आपकी उमीद आपकी आवाज भेजिए अपने विडियो ndtv.com पर और स्लैश 18 का वोट और हम दिखाएंगे उसे अपने चानल पर नौईडा में दलित प्रेडना स्थल के पास भारी संख्या में किसान जुटे हैं वो दिल्ली कूच करना चाहते हैं उन्हें रोकने के लिए बैरिकेड और भारी मात्रा में पुलीस के इंतिजाम किये गए हैं लेकिन किसान बैरिकेड तोड कर आगे निकल गये हैं पुलीस के बड़े अधिकारी भी मौके पर मौझूद हैं, किसानों के अंदोलन की वज़ा से नौईडा से दिल्ली के रास्ते जगा जगा पर भारी जाम देखने को मिल रहा है, सीमाओ पर पुलीस की गश्ट जारी है, दिल्ली से सटे सभी बॉर्डर पर धारा 144 लगा दी मेरे सहयोगी अश्वनी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अश्वनी ये जो किसानों का मुद्दा है, एक साल तक आंदोलन के बाद सरकार के वादे जब किये गए कि MSP मिलेगी, जो बात थी कानूनी जामा पहनाने की उस पर भी सरकार मान गई और उन्होंने किशी का मानूनों को वापस ले लिया, उस बात को अब ठंडे बस्ते में डाल दिया गया, चुनाव से पहले कितना बड़ा अंदोलन है, इसका असर क्या देख रहे हैं? अब बात है कि क्रशी कानूनों के बिल को वापस लेने के बाद से, तो आप देखें कि बंग, चाहे हरियाना हो चाहे पंजाब, वहां भी किसान वापस एक बार फिर से दिल्ली कूच करने के तैयारी में हैं, तेरा तारीकों वहां से किसान वापस आ रहे हैं, अगर किसान नोड़ा और ग्रेटर नोड़ा किसानों की बात के न, तो इनकी डिमांड है कि जो इनकी जमीने प्राधिकरण ने अधिकरण की थी, दो यर तीन, चार पांच के आसपास में, उन्हें बोला गया था कि 10% डबलब्ड जो जमीन है वो दी जाएगी, लेकिन अभी तक किसानो को वो जमीने नहीं दी गई है, दूसरा इनकी मांग है कि जो एक मुआफ़ा मिलता है, वो सबी को एक बरावर मुआफ़ा मिलना चाहिए, उसमें भी कुछ लोगों को कम मुआफ़ा मिला है, कुछ को जादा मिला है, ये मांग पिछले कई साल से किसान करते आ रहे हैं, उनकी मांगों को नहीं मांगा गया तो एक बार किसान फिर से जमीन पर दिख रहे हैं, वो अपनी मांग को पूरागरवाना चाहते हैं इस बार उनका के नहीं कि बिना मांग पूरा किये वो घर को वापस नहीं जाएगे मांग बिना पूरी कराय घर वापस नहीं जाएंगी किसानों एक बार फिर से एक जुट होकर इस तरीके का बड़ा अंदोलन करने की कोशिश अश्वनी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुडने के लिए वहीं MSP की गैरेंटी पर कानूंग बनाने की मांग को लेकर किसानों ने 13 फरवरी को दिल्ली चलो का एलान किया है किसानों के मार्च को दिल्ली तक पहुँचने से रोकने के लिए हर्याना पुलीस ने योजना बनाई है जगा जगा इंतिजाम किये पंजाब हर्याना सीमा पर कई जगाहों पर पुलीस के ने किसानों को रोकने के लिए बैरिकेज लगाए हैं गाडियों पर भर कर बड़े बड़े पत्थर भी लाए गए हैं जिने सडकों पर रखा गया है अंबाला पुलीस ने किसान निताओं को नोटिस जारी कर बिना इजाज़त के बैठक जुलूस में शामिल होने नहीं होने को कहा है साल 2020 के तरह फिर से एक बार पंजाब और हर्याना के कई किसान यूनियन जो हैं 13 वरवरी को पंजाब और हरיाना से दिल्ली कि तरफ पूछ करेंगे इस वक्त हम शंभू बॉर्डर पर खड़े है यहीपर से 2020 में पंजाब के कई किसान ट्रैक्तर लेकर बैरिकेड टोड़ते हुए अम्बाला में गुसे थे और उसके बाद दिल्ली की तरफ कूच कर गए थे इस बार दोबारा से 13 फरवरी को कुछ किसान संगठन पंजाब और हरियाना के जो हैं वो 13 फरवरी को दिल्ली जाना चाहते हैं उनकी मांगे अक कमो बेशतर वही हैं जो 2020 में हुआ करती थी कि किस त हरियाना पुलीस ने किसानों को खास करके वार्णिंग भी दी है कि इस तरह के प्रदर्शन में हिस्सा ना ले खास करके अंबाला शहर जो पहला शहर को लता है जब आप पंजाब से हरियाना या दिल्ली जाने की कोशिश करें नैशनल हाईवे पर तो अंबाला जिले के सु अब मैं देखाना चाहूंगा कि शम्भू बॉडर पर जहां से किसानों को पंजाब से अरियाना जाना है वहां पर किस तरह की तैयारिया हो रही है हाला कि पुलीस यहां के जो अधिकारी है वो यह तो कह रहे है कि बॉड़ इस हाइवे पर जो है कंस्ट्रक्शन का काम है इ यह यह पत्थर लाए गया है बड़े ट्रक पे जो है यहां पर हाइवे पे काम हो रहा है उसके लिए पत्थरों को लाया गया है लेकिन इसी तरह के पत्थर जो है वो 2020 में इसी तरह के पत्थर जो हैं 2020 में भी सरकार ने मंगाए थे जब किसानों को यहां से जाने के लिए रोका गया था तो आप देख सकते हैं कि यहां पर बड़े पत्थरों को रखा गया है अक्सर रखा जाता है यहां पर construction के लिए लेकिन इस वज़ा से किसानों को कहना यहां पर लोगों का जो कहना है कि जो concerned अधिकारी है कि यह किसानों को रोकने के लिए नहीं लाया गया है यहां पर मुरमत का काम चल रहा है इसलिए यह लाए गया है अब देखना होगा कि तेरा परवरी को सरकार क्या फोर्स के साथ उनको रोकने की कोशिश करती है या नहीं यहाँ पर क्रेन भी आ गया है और इन बाॉल्डर्स को हटाने की भी कोशिश शायद अब की जाएगी आपको क्रेन भी दिखा देते हैं तरफ यहां पर क्रेन भी आया है चाहिए इसी से बाउल्डर्स को उठाकर सड़कों पर रखने की कोशिश की जाएगी फिलहाल अब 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 जो है वो तेरह परवरी को होना है तो फिलहाल यह तैयारिया की जा रही है चंबू बॉर्डर से अब तक एक खास कारिक्रम से जुड़ी आपको जानकारी देदे हंड़ाई की पहल समर्थ द्वारा मिलिये पैरा एथलीट सिम्रिन शर्मा से एक खास डॉक्यूमेंटरी में जो अपनी दिव्यांकता के बावजूत शूटिंग में अपना पर्चम लहरा रही है देखिए आज रात साड़े तस बज़ेंगे गुरूग्राम की एक फर्म के नाम रजिस्टर्ड है पिछले साल दिसंबर में इंकम टैक्स विभाग ने कॉंग्रिस नेता धीरजसाहू के जार्खन स्थिट ठिकानों पर रेड की थी रेड में 351 करोड रुपे कैश बनामद हुए थे और बेहिसाब संपत्ति का भी पता चला था दस दिन तक चलीस रेड में 40 नोट गिनने की मशीनों का इस्तमाल किया गया था धीरजसाहू ने इसके बाद कहा था कि उनका यी बड़ी कंपनी है और इन सब पैसों का उनके पास हिसाब है चली इस वक्त एक खबर आ रही है जम्मू कश्मीर से जम्मू कश्मीर के बालटल में बरफीले तूफान से जोजला सुरंग के पास एक जबरदस तूफान आया है फिलहाल किसी के हताहत होने की खबर नहीं है लेकिन ये जो तस्वीरे हैं ये काफी डराने वाली तस्वीरे हैं आपको बता दें इस बार जम्मू कश्मीर में सीजन में पूरे समझ लीजे जनवरी में बमुश्किल कुछ सेंटिमीटर ही बरफ पड़ी उसको लेकर जो मौस को लेकर काफी जादा चर्चा भी हुई थी और अभी पिछले कुछ दिनों में जम्मू कश्मीर के कई अलाकों में भारी बरफ बारी हुई है उसके बाद ये एक बड़े एवलांच का विडियो सामने आ रहा है मेरे सयोगी नजीर मसूदी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं नजीर ये जो तस्वीरे हम देख रहे हैं ये बेहर डराने वाली तस्वीरे हैं क्या हालात हैं भी वहाँ पर क्या सभी लोग सुरक्षित हैं कि किसी भी नुक्सान की अभी कोई इतला नहीं मिली है लेकिन एक बहुत ही बड़ी स्नो एह लांज थी जैसे आप लेक्स के पास इस तरह पूरी आख रहे हैं आख आख मुझे लगता है कि नजीर का जो ओडियो कनेक्शन है जो फोन लाइन कनेक्शन है वो इस वक नहीं जो पारा है हम कोशिश करेंगे नजीर से दुबारा संपर्क साथने की इस भी छोटा सा एक ब्रेक ले लेते हैं ब्रेक के बास वापस आ रहे हैं खबरों को सिलसिला जारी करेंगे ब्रेक करेंगे अलती है